मेरे प्यारे देश वाद्षियों स्वतंत्रता के इस पवित्र दिवस्ट पर सभी देश वाद्षियों को अनेक अनेक शुब कामना है आज रक्षा बंधन का भी परव है सदियों से चली आई ये परंपरा भाई बहन के प्यार को अभीवक्त करती है मैं सभी देश वाद्षियों को सभी भाईयों बहनों को इस रक्षा बंधन के पावन परव पर अनेक अनेक शुब कामना है देता हूं सने से भरा ये परव हमारे सभी भाईयों बहनों के जीवन में आशा आकांख्षाओं को पूर्ण करने वाला हो सपनों को साकार करने वाला हो और स्नेह की सरीता को बढ़ाने वाला हो आज जब देश आज़ादी का परव मना रहा है उसी समय देश के अनेक भागों में अतिवर्षा के कारण बाड के कारण लोग कठिनाईयों से जूज रहे हैं कहियों ने अपने स्वजन खोए है मैं उनके प्रती मेरी सम्वेदनाई प्रगड करता हूँ और राज सरकार, केंदर सरकार, NDRF सभी संगठान नागरिकों का कस कम कैसे हो सामाने परिस्थिती जल्दी कैसे लोटे उसके लिए दिन रात प्रयास कर रहे हैं आज जब हम आज हदी के पवित्र दिवस को मना रहे हैं तब देश की आज हदी के लिए जिनोंने अपना जीवन दे दिया जिनोंने अपनी जवानी दे दी जिनोंने जवानी जैलों में कार दी जिनोंने फासी के फंदे को चूम लिया जिनोंने सत्याग्रह के माध्यम से आज हदी के ब्यूगल में अहिंसा के स्वर भर दिये पुझ बापू के नेत्रुतों में देश ने आजहादी पाई मैं आज देश के आजहादी के उन सभी बलिदानियों को त्यागी तपस्वियों को आदर पुर्वक नमन करता हूँ उसी प्रकार से देश आजहाद होने के बाद इतने वर्षों में देश की शांती के लिए उनको भी नमन करता हूँ नई सरकार बनने के बाद लाल किले से मुझे आज फिर से एक बार आप सब का गवरव करने का आउसर मिला है अभी इस नई सरकार को दस हपते भी नहीं हुए है लेकिन दस हपते के छोटे से कारकाल में भी सभी छेत्रों में सभी दिशाओं में हर प्रकार के प्रयासों को बल दिया गया है नए आयाम दिये गये हैं और सामान्य जनता ने जिनाशा अपेक्षा अकांशाओं के साथ हमें सेवा करने का मोका दिया है उसको पूर्ण करने में एक पल का भी विलंब किये बिना हम पूरे समर्थ के साथ पूरे समर्पन भाव के साथ आपकी सेवा में मगन है दस हपते के भीतर भीतर ही अनुचेद तीन सो सत्तर का हटना सर्दार बल्लभाई पटेल के सपनों को साकार करने की दिशा में एक एहम कदम दस सपते के भीतर भीतर हमारे मुस्लिम माताओं बहनों को उनका अधिकार दिलाने के लिए तीन तलाग के खिलाब कानून बनाना आतंग से जुड़े कानूनों में आमुल चुल परिवर्तन करके उसको एक नई ताकत देने का आतंगबाद के खिलाब लड़ने के संकल्प को और मजबूत करने का काम हमारे किसान भाईयों बहनों को प्रधानमंती समान इधी के तहट 90,000 करोड रुपिया किसानों के मिखाते में तांसफर करने का एक महत्वपून काम आगे बढ़ा है हमारे किसान भाई बहन हमारे छोटे व्यापारी बहन उनको कभी कलपा नहीं थी कि उनके जीवन बेभी पेंशन की विवत्ता हो सकती है 60 साल की आईू के बाद बेभी सम्मान के साथ जी सकते है शरीर जब ज़्यादा काम करने के लिए मदद न करता हो उस समय कोई सहारा मिल जाए बैसी पेंशन योजना को भी लागू करने का काम कर दिया है जल संकर की चर्चा बहुत होती है बविश जल संकर से गुज़ेगा ये भी चर्चा होती है उन चीजों को पहले से ही सोच करके केंदर राज्य मिल करके योजनाई बनाए इसके लिए एक अलग जल शक्ती मंत्राले का भी निर्मान किया गया है हमारे देश में बहुत बड़ी दागदाद में डॉक्तरों की जरूरत है आरोग्य की सुविधायों और वेवस्ताओं की अवशक्ता है उसको पूरण करने के लिए नए कानूनों की जरूरत है नई वेवस्ताओं की जरूरत है नए सोच की जरूरत है देश के नवजवानों को डॉक्तर बनने के लिए अवसर देने की जरूरत है उन चीजों को ध्यान रखते हुए मेडिकल एजुकेशन को पार्दधी बनाने के दिए अनेक महतवपूर कानून हमने बनाये हैं महतवपूर नेने किये हैं आज पुरे विश्व में बच्चों के साथ अच्चाचार की घटनाएं सुनते हैं भारत भी हमारे छोटे-छोटे बालकों को असहाय नहीं छोड़ सकता है उन बालकों की सुरुक्षा के लिए कठोर कानून प्रभंदर आवशक था हमने इस काम को भी पूर्ण कर लिया है भायो बहनो दोहजार चौदा से उन्नीस पांच साल मुझे सेवा करने का आपने मौका दिया अने चीज़ें ऐसी थी सामान ने मानवी अपनी नीजी आवशक्ताओं के लिए जूचता था हमने पांच साल लगातार प्रयास किया कि हमारे नागरीकों की जो रोज मरा की जिनगी की आवशक्ताएं है खास करके गाउं की, गरीब की, किसान की, दलित की, पीडित की, सोसित की, बंचित की, आदिवासी की उन पर बल देने का हमने प्रयास किया और गाड़ी को हम ट्रैक पर लाएं और उस दिशा में आज बहुत तेजी से काम चल रहा है लेकिन वक्त बदलता है अगर 2014 से 2019 आवशक्ताओं की पूर्ती का दोर था तो 2019 के माल का कालखन देश वास्यों के आकांख्षाओं की पूर्ती का कालखन है उनके सपनों को साकार करने का कालखन है और इसलिए 21 वी सदी का भारत कैसा हो कितनी तेज गती से चलता हो कितनी व्यापकता से काम करता हो कितनी उचाई से सोचता हो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए आने वाले पांच साल के कारकाल को आगे बढ़ाने का एक खाका हमने तैयार करके एक के बाद एक कदम उठा रहे है 2014 में मैं देश के लिए नया था 2013-14 में चुनाव के पुर्व मैं भारत भ्रमन करके मैं देश वाजियों की भावनाओं को समझने का प्रयास कर दा था लेकिन हर किसी के तहरे पर एक निराशा थी एक आशंका थी लोग सोचते थे क्या ये देश बदल सकता है कि सक्या सरकारे बदलने से देश बदल जाएगा एक निराशा जन सामाने के मन में घर कर गई लंबे कालखन के अनुभव का ये परणाम था आशा ये लंबी टिक्ती नहीं थी पल दो पल में आशा और निराशा के गर्त में डूब जाती थी लेकिन जब 2019 में पांच साल के कठोर परिशम के बाद जन सामाने के लिए एक मात्र समर्पर भाव के साथ दिल दिमाग में सिर्प और सिर्प मेरा देश दिल दिमाग में सिर्प और सिर्प मेरे देश के करोर देश वासी इस भावना को लेकर कर चलते रहे पल पल उसी के लिए खपाते रहे और जब 2019 में गए महराम थुआ देश्ट वास्यों का मिजाज बदल चुका था निराशा आशा में बदल चुकी थी सपने संकल्पों से जुड़ चुके थे शिद्धी सामने नजर आ रही थी और सामान्य मानवी का ये की स्वर था हाँ मेरा देश बदल सकता सामान्य मानवी की एक ही गुण्ज थी हाँ हम भी देश बदल सकते हैं हम पीछे नहीं रह सकते हैं एक सो तीस करोर नागरीकों की चहरे के भाव भावनाओं की ये गुण्ज हमें नई ताकत नया विश्वाद देती हैं सबका साथ सबका विकास का मंत्र लेकर के चले थे लेकिन पांच साल के भीतर भीतर ही देश बास्यों ने सबके विश्वास सबका विश्वास के रंग से पूरे माहूल को रंग दिया ये सबका विश्वास ही पांच साल में पाता हुआ जो हमें आने वाले दिनों में और अधिक सामर्थ के साथ देश बास्यों की सेवा करने का इस चुनाव में मने देखा था और मैंने उस समय भी कहा था न कोई राजनेता चुनाव लड़ रहा था न कोई राजनीतिक दल चुनाव लड़ रहा था न मोदी चुनाव लड़ रहा था न मोदी के साथ ही चुनाव लड़ रहे थे देश की जाम आदवी जनता जनादन च जुनाव लड़ रहे थे अपने सपनों के लिए लड़ रहे थे लोग तंत्र का सही स्वरूप इस तुनाव में नजर आ रहा था मेरे प्यारे देश्वासियों समस्याओं का समाधान इसके साथ साथ सपनों संकल्प और सिद्धी का कारखन हमें अब साथ साथ चलना है यह साथ बात है कि समस्याओं का जब समाधान होता है तो स्वाव लंबन का भाव पैदा होता है समाधान से स्वाव लंबन की और गती बढ़ती है जब स्वाव लंबन होता है तो आपको आप अपने आप स्वाभीमान उजागर होता है और स्वाभीमान का सामर्थ बहुत होता है आत्मसम्मान का सामर्थ किसी से भी ज़्यादा होता है और जब समाधान हो संकल्प हो सामर्थ हो स्वाभीमान हो तब सभलता के आड़े कुछ नहीं आ सकता है और आज देश उस स्वाभिमान के सार सफलता की नई उचाईयों को पार करने के लिए आगे बढ़ने के लिए कृतनिश्य ही है जब हम समस्याओं का समाधान देखते हैं तो टुकड़ों में नहीं सोचना चाहिए तकलीफ है आएगी एक साथ बहवाई के लिए हाथ लगा करके छोड़ देना यह तरीका देश को सप्नों को साकार करने के लिए काम नहीं आएगा हमने समस्याओं को जड़ों से मिटाने की कोशिश करनी होती है आपने देखा होगा हमारी मुस्लिम बेटियां हमारी बहने उनके सर पर तीन तलाक की तलवार लटकती थी वो डरी हुई जिंदगी जीती थी तीन तलाक की शिकार साएद नहुई हो लेकिन कभी भी तीन तलाक की शिकार हो सकती है यह भाए उसको जीने नहीं देता था उसको मजवूर कर देता था दुनिया के कई देश इस्लामिक देश उन्होंने भी इस कूप रथा को हमसे बहुत पहले खत्म कर दिया लेकिन किसे न किसी कारण से हमारी मुस्लिम माताओं बहनों को हक देने में हम रिचकी चाते थे अगर इस देश में हम सती प्रथा को खत्म कर सकते हैं हम ब्रुन हत्या को खत्म करने के कानून बना सकते हैं अगर हम बाल विभा के खिलाब आवाज उठा सकते हैं हम दहेज में लेन देन की प्रथा के खिलाब कठोर कदम उठा सकते हैं तो क्यों न हम तीन तिलाग के खिलाब भी आबाज उठाएं। की विकास यात्रा में वो भी सक्रिय भागिदार बने इसलिए हमने महत्वपूर्ण निर्णे को किया यह निर्णे राजनीती के तराज्यू से तोलने के निर्णे नहीं होते हैं सद्यों तक माताओं बेहनों के जीवन की रक्षा की गारंटी देते हैं उसी प्रकार से मैं जाता हूं अनुछे 370 35A आर्टिकल 370 और 35A क्या कारण था इस सरकार की पहचान है हम समस्याओं के टालते भी नहीं है हम समस्याओं को टालते भी नहीं है और नहीं हम समस्याओं को पालते है अब समस्याओं को टालने का भी वक्त नहीं है अब समस्याओं को पालने का भी वक्त नहीं है जो काम पिछले सत्तर साल में नहीं हुआ नई सरकार मनने के बाद सत्तर दिन के भीतर भीतर आर्टिकल 370 और 35A को हटाने का काम भारत की दोनों सदनों ने राज सभाव और लोग सभा ने दो किहाई बहुमत से पारित कर दिया इसका मतलब यह हुआ कि हर किसी के दिल में यह बात पड़ी थी लेकिन प्रारंब कौन करे आगे कौन आए शाहिद उसी का इंतजार था और देश वासियों ने मुझे काम दिया और मैं आपने जो काम दिया है उसी को करने के लिए आया मेरा अपना कुछ नहीं है हमने जम्मु कश्मी री और नाशन की दिया में भी आगे भड़े सतर साल हर किसे ने कुछ ने कुछ प्रयास किया हर सरकारों ने कोई प्रयास किया लेकिन इच्छित प्रणाम नहीं मिले और जब इच्छित प्रणाम नहीं मिले हैं तो नए सिरे से सोचने की नए सिरे से कदम बढ़ाने की आवशकता होती है और जम्मू किश्मीर और लदात के नागरिकों की आशा अकांशा पूरी हो ये हम सब का दाईत्व है उनके सपनों को नए पंख मिले ये हम सब की जिम्मेवारी है और उसके लिए 130 करोड देश वाच्यों ने इस जिम्मेवारी को उठाना है और जिम्मेवारी को पुरा करने के लिए जो भी रुकावटे सामने आई है उनको दूर करने का हमने प्रयास किया है पिछले 70 साल में इनी वेवस्ताओं ने अलगावबाद को बल दिया है आतंगबाद को जन्म दिया है परिवारबाद को पोशा है और एक प्रकार से ब्रस्ताओं और भेद भाव की नीव को मजबूती देने का ही काम किया है और इसलिए वहाँ की महलाओं का अधिकार मिले वहाँ के मेरे दलीत भाईयो बेहनो देश के दलीतों को जो अधिकार मिलता था वहाँ नहीं मिलता था हमारे देश के जन जातिये समूख देश के जन जातिये समूख और ट्राइबल्स को जो अधिकार मिलते हैं वो उनको भी मिलने चाहिए वहाँ के हमारे कई ऐसे समाज व्यवस्ता के लोग जाहे हमें गुजर हो बकरवाल हो गदी हो सिप्पी हो बाल्टी हो ऐसे अनेज जन जातिया हो उनको राजनीतिक अधिकार भी मिलने चाहिए उसे देने के दिशा में हम हैरान हो जाएंगे वहां के हमारे सभाई करुचरी भाईयों बहनों के साथ कानूनी रोग लगा दी गई थी उनके सपनों को कुचल दिया गया था आज हमने उनको यह आज़ादी देने का काम किया है भारत विबाजन हुआ लाखो करोड़ों लोग विस्थाभीद होकर के आए उनका कोई गुणा नहीं था लेकिन जो जम्मु कश्वीर में आकर के बसे हैं उनको मानवी अधिकार भी नहीं मिले नागरिक के अधिकार भी नहीं मिले जम्मु कश्वीर के हमां अंदर मेरे पहड़ी भाई बहन भी है और इसलिए उनकी भी चिंता करने की जिसान हम कदम उठाना चाहते हैं मेरे प्यारे देश वासियों जम्मु कश्वीर अलदाक सुख समुरुद्धि शांति के लिए भारत के लिए प्रेरक बन सकता है भारत की विकास यात्रा में बहुत बड़ा योगदान दे सकता है उसके पुराने उन महां दिवसों को लोटाने का हम सब प्रयास करें उन प्रयासों को लेकर के ये जो नई व्यवस्ता बनी है वो सीधे सीधे नागरिकों के हीतों के लिए काम करने के लिए सुविधा पादा करें अब देश का जमु कश्वीर का सामाने नागरिक भी दिल्ली सरकार को पूछ सकता है उसको बीच में कोई रुकावटे नहीं आएगी ये सीधी सीधी व्यवस्ता आज हम कर पाए हैं लेकिन जब देश पूरा देश सभी राजनीतिक दलों के भीतर भी एक भी राजनीतिक दल अपवाद नहीं है धारा 370 अनुछे 370 आर्टिकल 370 को हटाने के लिए 351 को हटाने के लिए कोई प्रखर रुप से तो कोई मुक रुप से समर्धन देता रहा है लेकिन राजनीतिके गलियारों में चुनाव के तराजू से तोलने वाले कुछ लोग 370 के पक्ष में कुछ न कुछ कहते रहते हैं जो लोग 370 के पक्ष में वकालत करते हैं उनको देश पूछ रहा है अगर ये अनुच्छे 370 ये आर्टिकल 370 ये 351 इतना बहत्व पूर्ण था इतना अनिवारियर था उसी से भागे बदलने वाला था तो 70 साल तक इतना भारी बहुमत होने के बाउत भी आप लोगों ने उसको पर्मेनेंट क्यों नहीं किया तेम्परेरी क्यों बनाए रखा अगर इतना कन्विक्षन था तो आगे आते पर्मेनेंट कर देते लेकिन इसका मतलब ये है आप भी जानते थे कि जो गहा हुआ है वो सही नहीं हुआ है लेकिन सुधार करने की आप में हिम्मत नहीं थी इरादा नहीं था राजनीतिक भविश्य पर सवाल या निशान लगते थे मेरे लिए देश का भविश्य सब कुछ है राजनीतिक भविश्य कुछ नहीं होता है हमारे समिधान निर्माताओं ने सरदार वल्लब भाई पटेल जैसे महपुर्षों ने देश की एकता के लिए राज के एकी करण के लिए उस कठीन समय में भी महतपुर्ण फैसल ले लिए हिम्मत के साथ फैसल ले लिए देश के एकी करण का सफल प्रयास किया लेकिन आर्टिकल 370 के कारण 35A के कारण कुछ रुकावटे भी आई इस आज लाल किले से कि मैं देश को संभुवित कर रहा हूं तब मैं ये गर्व के साथ कहता हूं कि आज हर हिंदुस्तानी कह सकता है वन नेशन वन कॉंस्टिटूशन और हम सरदार साथ का एक भारत स्रेश्थ भारत इसी सपने को चरितार करने में लगे हुई है तब ये साथ साथ बनता है कि हम ऐसी व्यवस्ताओं को विश्कित करें जो देश की एक्ता को बल दे देश को जोड़ दो के लिए सिमेंटिंग फोस के रुपए उभर करके आएं और ये प्रक्रिया निरंतर चलनी चाहिए वो एक समय के लिए नहीं होती है अविरत होनी चाहिए जी एस्टी के माध्यम से हमने वन नेशन वन टैट्स उस सपने को साकार किया उसी प्रकार से पिछले दिनों उर्जा के खेत्र में वन नेशन वन ग्रीड इस काम को भी हमने सफलता पूर्वक पार किया उसी प्रकार से वन नेशन वन मोबिलिटी कार्ड इस व्यवस्ता को भी हमने विक्सित किया और आज देश में व्यापक रुप से चर्चा चल रही है एक देश एक सांस चुनाओ ये चर्चा होनी चाहिए लोग तांत्रिक तरीके से होनी चाहिए और कभी ने कभी एक भारत स्रेश्ट भारत के सपनों को साकार करने के लिए और भी ऐसी नई चीजों को हमने जोड़ना होगा मेरे प्यारे देश वाचियों देश को नई उचाहियों को पार करना है देश को विश्व के अंदर अपना स्थान प्रस्थाभी करना है तो हमें अपने घर में भी गरीबी से मुक्तिप का अभान को बल देना ही होगा यह किसी के लिए उपकार नहीं है भारत के उजवल भविश्य के लिए हमें गरीबी से मुक्तिप होना ही होगा गत पांच वर्ष में गरीबी कम करने की दिशा में गरीबों के संध्या गरीबी से बहार आएं वो दिशा में बहुत सफल प्रयास हुई है पहले की दुलना में ज्यादा तेज गती से और ज्यादा व्यापक्ता से इसमें सफल का प्राप्त हुई है लेकिन फिर भी गरीब व्यक्ति सम्मान अगर उसको प्राप्त हो जाता है उसका स्वाभिमान जग जाता है तो वो गरीबी से लड़ने के लिए सरकार का इंतजार नहीं करेगा वो अपने सामर्थ से गरीबी को परास करने के लिए आएगा हम में से किसी से भी जादा विप्रित परित्योतियों में जूजने की ताकद अगर किसी में है तो मेरे गरीब भाई और बहनों में है कितनी ठंड क्यों नहो वो मुठी बंद करके गुजारा कंद सकता है जिसके भीतर ये सामर्थ है आएए उस सामर्थ है कि हम पुजारी बने और इसलिए उसकी रोज मरा की जिन्दगी की यठनाईयों को हम दूर करें क्या कारण है कि मेरे गरीब के पांच सावचाले नहों घर में बिजली नहों रहने के लिए घर नहों पानी की सुविधा नहों बैंक में खाता नहों कर्ज लेने के लिए साहुकारों के घर जा करके एक प्रकार से सब कुछ गिर्वी रखना पड़ता हो आएए गरीबों के आत्म सम्मान आत्म विश्वास को उनके स्वाभिमान को ही आगे बढ़ाने के लिए सामर्थ देने के लिए हम उसको उसको प्रयास करें भाईयों बहनों आदादी के सतर साल हो गए बहुत सारे काम सब सरकारों ने अपने अपने तरीके से किये हैं सरकार किसी भी दल की क्योंन हो केंद्र की हो राज की हो हर किसे ने अपने अपने तरीके से प्रयास किये हैं लेकिन यह भी सच्चाई है कि आज हिंदुस्तान में करीब करीब आधे घर ऐसे हैं जिन घरों में पीने का पानी उतलद नहीं है उनको पीने का पानी प्राप्त करने के लिए मसकत करनी पर हैं माता और बेहनों को सर पे बोज उठा करके मठके ले करके दो दो तिन तिन पाँच पाँच किलोमेटर जाना पड़ता है जीवन का बहुत सावा हिस्सा सिर्फ पानी में खब जाता है और इसलिए हमने इस सरकार ने एक विशेस काम की तरफ बल देने का निर्णा किया है और वो है हमारे हर घर में जल कैसे पहुँचे हर घर को जल कैसे मिले पीने का शुद पानी कैसे मिले और इसलिए आज मैं लाल किले से गोशिक करता हूँ कि हम आने वाले दिनों में जल जीवन मिशन को लेकर के आगे बढ़ेंगे ये जल जीवन मिशन इसके लिए करीड केंदर और राज्यसाथ मिलकर के काम करेंगे और आने वाले वर्षों में साड़े तीन लाग करोड रुपे से भी ज्यादा रकम इस जल जीवन मिशन के लिए फर्च करने का हमने संकल्प किया जल संचय हो, जल सींचन हो, बर्षा के बुंद बुंद पानी को रोकने का काम हो समुद्री पानी को या वेस्ट वाटर को ट्रिटमेंट करने का विशे हो किसानों के लिए पर ड्रॉप मौर क्रॉप माइक्रो इरिगेशन का काम हो पानी बचाने का वियान हो, पानी के प्रती सामाने से सामाने नागरी सजग भी बने, संबेदंसिल भी बने, पानी का महत्मय समझे हमारे सिख्षा कर्मों में भी बच्चों को भी बच्पन से ही पानी के महत्मय की सिख्षा दी जाए पानी संग्रा के लिए पानी के स्रोतों को पुनर जिवित करने के लिए हम लगातार प्रयास करें और हम इस विश्वात से के साथ आगए बढ़ें कि पानी के छेत्र में पिछले 70 साल में जो काम हुआ है हमें 5 साल में चार गुने से भी जादा उस काम को करना होगा अब धहम जादा इंतजार नहीं कर सकते हैं और इस देश के महान संथ सेकड़ो साल पहले संथ थिरुवल उबरजी ने उस समय एक महतोपुन बात कही थी सेकड़ो साल पहले तब तो शाहिद किसी ने पानी के संकड को सोचा भी नहीं होगा पानी के महत्माई को भी नहीं सोचा होगा और तब संथ रुवल उबरजी ने कहा था निरेंद्रु निरेंद्रु अमियाधु निरेंद्रु अमियाधु उलगह निरेंद्रू अमियाधू उलगहा यानि जब पानी समाप्त हो जाता है तो प्रकृति का कारिया ठम जाता है रुक जाता है एक प्रकार से बिनास प्रारम हो जाता है मेरा जन्म गुजरात में हुआ गुजरात में एक तीर सक शेतर है महुड़ी करके उत्तरी गुजरात में है जैन समुदाई के लोग वहां जाते आते रहते हैं आज से करीब सो साल पहले वहां एक जैन मुनी हुई अब वो किसान के घर में पादा हुए थे जैन परंपरा के साथ जोड़ करके वे दिख्शित हुए जैन मुनी बने लें करीब सो साल पहले वो लिखकर के गए हैं उन्होंने लिखा है बुद्धि सागर जी महराज ने उन्होंने लिखा है कि एक दिन ऐसा आएगा जब पानी किराने की दुकान में विखता होगा आप कल्पुना कर सकते हैं सो साल पहले एक संत लिखे गया कि पानी किराने की दुकान में विखेगा आज हम पीने का पानी किराने की दुकान से लेते हैं कहां से कहां हम पहुँच गए मेरे प्यारे देश वाजियो नहमें ठकना है नहमें ठमना है नहमें रुकना है नहमें आगे बढ़ने से हिचकिचाना है यह भ्यान सरकारी नहीं बनना चाहिए जल संचे का ये अभियान जैसे स्वच्छता का अभियान चला था जन सामान्य का अभियान बनना चाहिए जन सामान्य के आदर्शों को ले करके जन सामान्य के पेख्षाओं को ले करके जन सामान्य के सामर्थ को ले करके हमें आगे बढ़ ला है मेरे प्यारे देश वाजियों, अब हमारा देश उस दौर में पहुचा है, जिसमें बहुत सी बातों से अब अपने आपको छुपाए रखने की ज़रूरत नहीं है. हमें चुनाओत्यों को सामने से स्विकार करने का वक्त आ चुका है. कभी राजनीतिक नफा नुक्षान के इरादे से हम निरने करते हैं, लेकिन इससे देश की भावी पीड़ी का बहुत नुक्षान होता है. वैसा ही एक विशय है जिसको मैं आज लाल किले से स्पर्श करना चाहता हूँ. और वो विशय है हमारे यहां बेतहासा जो जनसंख्या विश्पोट हो रहा है. यह जनसंख्या विश्पोर्ट हमारे लिए हमारी आने वाली पीड़ी के लिए अनेक नए संकट पैदा करता है. लेकिन यह बात मानना होगा कि हमारे देश में एक जागरुक वर्ग है जो इस बात को बली बाती समझता है. वे अपने घर में शिशू को जन्म देने से पहले बली बाती सोचता है कि मैं कहीं उसके साथ अन्याय तो नहीं कर दूँगा. उसको जो मानविय आवश्चताओं कि पूर्ती है वो बैं कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा. उसके जो सपने हैं उन सपनों पूरो करने के लिए मैं अपनी भूमी का आदा कर पाऊंगा और नहीं पाऊंगा. इन सारे परामिटर से अपने परिवार का लेखा जो का ले करके हमारे देश में आज भी स्वयम प्रेरना से एक छोटा वर्ग परिवार को सिमित करके अपने परिवार का भी भला करता है और देश का भला करने में बहुत बड़ा योगदान देता है. यह सब सम्मान के अधिकारी है यह आदर के अधिकारी है जिनका उनका जितना सम्मान करें छोटा परिवार रखके भी वो देश भक्ति को ही प्रगट करते हैं वो देश भक्ति का अभीवेक्ति करते हैं मैं चाहूंगा कि हम सबी समात के लोग इनके जीवन को बारी किसे देखें तो उन्होंने अपने परिवार में जनसंख्या वृद्धी से अपने आपको बचा करके परिवार की कितनी सेवा की है देखते ही देखते एक दो पीडी में ही परिवार कैसे आगे बढ़ चाए गया है बच्चों ने कैसे शिख्षा पाई है वो परिवार बिमारी से कैसे मुक्त है वो परिवार अपने प्राथ्विक आवस्यक्तों कैसी बढ़िया दंग से पुरा करता है हम भी उनसे सिखें और हमारे घर में किसी भी शिशू को आने से पहले हम सोचें कि जो शिशू मेरे घर में आएगा क्या उसकी आवश्यक्ताओं की पूरती के लिए मैंने अपने आपको तयार कर लिया है क्या मैं उसको समाज के भरोज़े ही छोड़ दूँगा मैं उसको उसके नसीब पे छोड़ दूँगा कोई माबाप ऐसा नहीं हो सकता है कि जो अपने बच्चों को इस प्रकार की जिन्दगी जीने के लिए मजबूर होने वाले फिर भी बच्चों को जन्म देता रहता हो और इसलिए एक सामाजिक जागरुक्ता की आवश्यक्ता है जिन लोगों ने ये बहुत बड़ी भूमिक आदा की है उनके सम्मान की आवश्यक्ता है और उनी के प्रयासों के उदहान लेकर के समाज के बाकी वर्ग जो अभी भी इससे बहार है उनको जोड़ करके जनसंगा विश्पोट इसकी हमें चिंता करनी ही होगी सरकारों ने भी बिन बिन योजनाओं के तहट आगे आना होगा चाहे राज्य सरकार हो केंद्र सरकार हो हर किसी ने इस दाइत्व को कंदे से कंदा मिला करके हम अस्वस्त समाज नहीं सोच करके हैं हम अस्शित समाज नहीं सोच करके हैं 21 सजी का भारत चाहे सपनों को पूरा करने का सामर्त व्यक्ति से शुरू होता है, परिवार से शुरू होता है अगर आबादी शिक्षित नहीं है, तंदुरस्त नहीं है तो न वो घर भी सुकी होता है, न वो देश भी सुकी होता है जन्स आबादी शिक्षित हो, सामर्थबान हो, स्कील्ड हो और अपनी इच्छा आवश्रक्ताओं की पूर्ती करने के लिए उपयूत माहुल प्राप्त करने के लिए संसाधन उपलब्त हो तो मैं समझता हूँ कि देश इन बातों को पूर्ण कर सकता है। मेरे प्यारे देश वाश्रों, आप बली भाती जानते हैं कि प्रस्ताचार भाई भती जावाद हमारे देश को कल्पना बाहर का नुक्षान चिया है। और ऐसे दिमक की तरह हमारे जीवन में गुज गया है। उसको निकालने के लिए हम लगातार प्रयास कर रहे हैं। सफलताएं भी मिली है लेकिन बिमारी इतनी गहरी है, बिमारी इतनी फैली हुई है कि हमें और अधीक प्रयास और वो भी सरब सरकारी स्थर पे नहीं है। हर स्थर पे करते ही रहना पड़ेगा और यह निरंतर करना पड़ेगा। एक बार करने से होला कारा काम नहीं होता है। क्योंकि बूरी आदत हैं, कभी जैसे पुरानी बिमारी होती हैं, कभी ठीक हो जाती हैं, लेकिन मोका मिलता ही फिर से वो बिमारी आ जाती है। वैसे ही एक ऐसी बिमारी है उसको हमने निरंतर हमने टेक्नोलोजी का उप्योग करते हुए इसको निरसकरने की दिसा में कई कदम उठाए हैं हर्चतर पर इमानदारी और पारदर्शिता को बल मिले इसके लिए भर्षक प्रयास किये गए हैं आपने देखा होगा पिछले पा सरकान में बैटे हुई अच्छे अच्छे लोगों को छुटी कर दी गई है हमारे इस अभ्यान में जो रुकावड बनते थे उनसे कहां कि आप अपना कारोबार कर लिजिए अब देश को आपकी सेवाओं की जरुरत नहीं है और मैं इस पर्ष्ट मानता हूं व्यवस्ताओ व्यवस्ताओं को चलाने वाले लोगों के दिल दिमाग में भी बढ़लाव बहुत अनिवार्य होता है तब ही जाकर के हम इच्छित परणामों को प्राप्त कर सकते हैं बाईयों बेनों देश आजादी के इतने साल के बाद एक प्रकार से परिपक्त हुआ है हम आजादी के 75 साल मनाने जा रहे हैं आजादी के 75 साल मनाने जा रहे हैं तब यह आजादी सहज संसकार सहज स्वभाव सहज अनुभूती यह भी आवश्चक होती है मैं हमेशा एक बात मेरे अपसरों के साथ बैठता हूं तो करता हूं सार्विजनी ग्रूप से तो बोलता नहीं था लेकिन आज मन करता हैं मैं बोली दूँ मैं अपने अपसरों के बीच में बार बार कहता हूं कि क्या आजादी के इतने सालों के बार रोज मर्रा की जिंदगी में सरकारों की जो दखल है सामाने नागरी के जीवन में क्या हम उस दखल को कम नहीं कर सकते हैं कि आजाद भारत का मतलब तो में यह है कि दीरे दीरे सरकारे लोकों की जिंदगी से बाहर आएं लोग अपनी जिंदगी जीने के लिए निर्नय करने के लिए आगे बढ़ने के लिए सारे रास्ते उनके लिए खुले होने चाहिए मन मर्जी पड़े उस विशा में देश के हीत में और परिवार की भलाई के लिए स्वयम के सपनों के लिए आगे भड़े ऐसा ecosystem हमको बनाना ही होगा और इसलिए सरकार का दबाव नहीं होना चाहिए लेकिन साथ साथ जहां मुसीबत की पल हो तो सरकार का अभाव भी नहीं होना चाहिए न सरकार का दबाव हो न सरकार का अभाव हो लेकिन हम सपनों को लेकर के आगे भड़े सरकार हमारे एक साथ ही के रुपे हर पल मुझूद हो जरुद पड़े तो लगना चेहां है को चिंता का विशह नहीं है क्या है उस प्रकार की व्यवस्ताएं हम विक्सित कर सकते हैं हमने गैर्ट जरुरी कई कानूगों को खत्प किया गत पांच वर समय एक प्रकार से मैंने प्रती दिन एक गैर्ट जरुरी कानूग खत्प किया था देश के लोगों को दस हप्ते हुए अभी तो इन दस हप्तों में साट ऐसे कानूनों को खत्प कर दिया है इज अफ लिविंग याजान भारत की आवशक्ता है और इसलिए हम इज अफ लिविंग को बल देना चाहते हैं उसी को आगे ले जाना चाहते हैं आज इज अब डूइंग बिजनेस में हमने काभी प्रगदी कर रहा है पहले पांच में पचास में पहले पचास में पहुंचने का सपना है उसके लिए कई रिफॉर्म के जरुत होती है कई छोटी मोटी रुकावाट है वरना कोई छोटा सा उद्द्यों करना चाहता है करते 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 केंद्रों राज्यों को भी साथ लेते लेते नगरपाली का महनगरपाली काओं को भी साथ लेते लेते हमने इज अब डूइंग बिजनेस के काम में बहुत कुछ करने में सफल हुए है और दुनिया को भी विश्वास परदा हुआ है कि भारत जैसा इतना पड़ाव है मेरी मंजील तो है इज ओफ लिविंग सामान्य बानवी के जीवन में उसको सरकारी काम के लिए कोई मसकत न कमी पढ़े उसके हग का उसको सहज रुप से मिले और उसलिए हमने आगे बढ़ने की जरुवत है हम उस दिशा में काम करना चाहते हैं मेरे प्यारे दे आगे बढ़ें लेकिन इंक्रिमेंटल प्रोग्रेस उसके लिए बेज ज्यादा इंतजाब नहीं कर सकता है हमने हाई जंप लगाने पड़ेंगे हमने चलांग लगानी पड़ेगी हमने हमारी सोच को भी बदलना पड़ेगा भारत को ग्लोबल बेंच मार की बराबरी में मल आने के लिए हमारे आदुनिक इंफासेक्टर उसकी और वी जाना पड़ेगा और कोई कुछ भी कहें कोई कुछ भी लिखें लेकिन सामान्य मानवी का सपना अच्छी व्यवत्ताओं का होता है अच्छी चीज उसे अच्छी लगती है उसे उसमें रूची बनती है और इसल सो लाग करोड रुपिया सो लाग करोड रुपिया आधूनिक इंफरस्ट्रेक्टर के लिए लगाये जाएंगे जिसे रोजगार भी मिलेगा जीवन बे भी एक नहीं व्यवस्ता विक्सीत होगी जो आवश्च्टाओं की पूर्ती करेगी चाहे सागर माला प्रोजेक हो चाहे भारत माला प्रोजेक हो चाहे आधूनिक रेलवे स्टेशन बनाने हो बस्टेशन बनाने हो एरपोर्ट बनाने हो चाहे आधूनिक अस्पताल बनाने हो चाहे विश्वस्तर के एजुकेस्टन इंस्टिउशन का निर्मान करना हो इंफरस् जबन का भी मन बढ़ला है हमने इसको समझना होगा पहले एक जमाना था कि अगर कांगेज पे सरफ निर्णे हो जाए कि एक रिल्वे स्टेशन खलाना इलाके में बनने वाला है तो महिनों तक शानों तक एक सकारत में गुझ बनी रहती थी कि चलो हमारी हम नद्दिक में हम नया रिल्वे स्टेशन आ रहा है आज वक्त बदल चुका है आज सामाने नागरीक रेलवे स्टेशन मिलने से जंतुस नहीं है वो तुरंद पुझता है बंदे भारत एक्स्प्रद हमारे इलाके में कब आएगी उसकी सोज बदल गई है अगर हम एक बढ़िया अज़ा बढ़िया बस स्टेशन बना दे फाइस टान रेलवे स्टेशन बना दें तो वहां का नागरी ये नहीं कहता है सावाथ बहुत बढ़िया काम किया है वो तुरंद कहता है ताब हवाई अड़ा कब आएगा याने अब उसकी सोज बदल चुकी है कभी रेलवे के स्टॉपेज से संतुष्ट होने वाला मेरा देश का नागरी बढ़िया जबढ़िया रेलवे स्टेशन मिलने के बात तुरंद कहता है ताब बात की तो ठीक है अब आई अड़ा कब आएगा पहले किसी भी नागरी को मिले तो कहता था पक्की सड़क कब आएगी हमानी आप पक्की सड़क कब बनेगी आज कोई मिलता है तो तुरंद कहता है जाब फोर लेन वाला रोड बनेगा कि छेला इन वाला तो पक्की सड़क तक वो सिमित रहने के लिए उतकी सोज और मैं मानता हूं आकांशी भारत के लिए यह बहुत बड़ी बात होती है पहले गाओं के बाहर बिजली का खंबा कैसे नीचे अला करके सुला दिया हो तो लोग कहते है चलो भे बिजली आई अभी तो खंबा नीचे पड़ा हुए है गाड़ा भी नहीं है आज बिजली के तार भी लग जाए घर में मीटर भी लग जाए तो वो पूचता है साब 24 ज़ंटे बिजली कब आएगी अब वो खंबे और तार से बीतर से संतुष नह लेकिन आज वो तुरंट चर्टा करने लगता है कि डेटा की स्पीड क्या है ये बदलते हुए मिजाट को बदलते हुए वक्त को हमें समझना होगा और उसी प्रकार से ग्लोबल बेंचमार के साथ हमें अपने देश को आधूनिंग इंफरसक्टर के साथ क्लीन अनर्जी हो गैस बेज एकोनामी हो गैस ग्रीड हो इमोबिलिटी हो ऐसे अनेक खेत्रों में हमें आगे बढ़ना है मेरे प्यारे देश वास्यों आम तौर पर हमारे देश में सरकारों की पहचान ये बंती रही कि सरकार ने फलाने इलाके के लिए क्या किया फलाने बर्ग के लिए क्या किया फलाने समू के लिए क्या किया आम तोर पर क्या दिया कितना दिया किसको दिया किसको मिला उसी के आँस पास सरकार और जन्मानस चलते रहे और उसको अच्छा भी माना गया मैं भी साहद उस समय की मांग रही होगी आवशक्ता रही होगी लेकिन अब किसको क्या मिला कैसे मिला, कब मिला, कितना मिला इन सब के रहते हुए भी हम सब मिल करके देश को कहा ले जाएंगे हम सब मिल करको देश को कहा पहुचाएंगे हम सब मिल करके देश के लिए क्या एच्यू करेंगे इन सपनों को ले करके जीना जूजना और चल पढ़ना ये समय की मांग और इसलिए फाइव ट्रिलियन डालर एकानामी इसका सपना संजोया है 130 करोड देशवासी अगर छोटी-छोटी चीजों को लेके चल पड़े तो फाइव ट्रिलियन डालर एकानामी कईयों को मुश्किल लगता है वो गलत नहीं हो सकते हैं लेकिन अगर मुश्किल काम नहीं करेंगे तो देश आगे कैसे बढ़ेगा मुश्किल चुनाओतियों को नहीं उठाएंगे तो चलने का मिजाद कहां से बनेगा मनों बेज्ञानिक दुरस्टी से भी हमने हमेशा उंचे निशान रखने चाहिए और हमने रखा है लेकिन वो हवा में नहीं है आजादी के सत्तर साल बाद हम 2 TRILLION डॉलर इकोनामी पर पहुचे थे सत्तर साल की हमारी विकांस यात्रा ने हमें 2 TRILLION डॉलर इकोनामी में पहुचाया था लेकिन 2014 से 2019 पांच साल के भीतर भीतर हम लोग 2 TRILLION से 3 TRILLION पहुँच गए 1 TRILLION डॉलर हमने जोड दिया अगर 5 साल में सत्तर साल में जो हुआ उसमें इतना बड़ा जंप लगाया तो आने वाले पांच साल में हम फाइव ट्रिलियन डॉलर एकोनमी बन सकते हैं और ये सपना हर हिंदुस्तानी का होना चाहिए और जब एकोनमी बढ़ती है तो जीवन भी बहतर बनाने की सुविदा बनती है चोटे से चोटे वेक्टी के सपनों के साकार करने के लिए अवसर पैदा होते है और ये अवसर पैदा करने के लिए देज के आर्थिक सेक्ट में हमें इस बात को आगे ले जाना है जब हम सपना देखते हैं कि देश के किसान की आई दोगुनी होनी चाहिए जब हम सपना देखते हैं कि आजादी के 75 साल हिंदुस्तान में कोई परिवार गरीब से गरीब भी उसका पका घर होना चाहिए जब हम सपना देखते हैं कि आजादी के 75 साल जाब करें तब देश के हर परिवार के अंदर बिजली होनी चाहिए जब हम सपना देखते हैं कि आजादी के 75 साल करें तब हिंदुस्तान के हर गाउं में अप्तिकल फाइबर नेटवर्क हो ब्रोडबेंग की कनेक्टिविटी हो long distance education की सुवीदा हो यह सारे जब सपने देखते हैं हमारे समुद्री संपती blue economy इस खेत्र को हम बल दे हमारे मच्वारे भाई और बैनों को हम ताकत दे हमारा किसान अन्न दाता है उर्जा दाता बने हमारा किसान ये भी exporter क्यों नबने दुनिया के हमारे अंदर हमारे किसानों के द्वारा पैदा की हुई चीजों का दंका क्यों नबजे इन सपनों को ले करके हम चलना चाहते हमारे देश को एकपोर्ट बनाना ही होगा हम सिरब दुनिया हिंदुस्तान को बाजार मना करके देखे हम भी दुनिया के बाजार में पहुंचने के लिए भरसक प्रयास करें हमारे हर डिस्ट्रिक में दुनिया के एक एक देश की जो ताकत होती है चोटे चोटे देशों की वो ताकत हमार एक एक district में होती है हमने इस सामर्थे को समझना है इस सामर्थे को हमने channelize करना है और हमारे हर जिले एक्सपोर्ट हब बनने की दिशा में क्यों नसोचे है हर जिले का अपना है हर जिले के अंदर अपने अपनी विश्यश्ता है अगर किसी जिले के पास इत्र की पहचान है तो किसी जिले के पास साडियों की पहचान है किसी जिले के पास अगर बरतन मशूर है उसके तो किसी जिले में मिठाई मशूर है हरे के पास विवित्ता है, सामर्ता है हमने ग्लोबल मार्केट के लिए जीरो डिफेक्ट, जीरो इफेक्ट से उसका मैंडिफेक्टरिनिंग कैसे हो और इस वीवीत दता को दुनिया को परिचित कराते हुए हम अगर उसको एक्सपोर्ट में बल देंगे दुनिया के मार्केट को कैप्चर करने की जिसा में हम काम करेंगे तो देश के नवजबानों को रोजगार मिलेगा हमारे स्माल स्केल इंडिस्ट्रीश को माइक्रो लेवल के इंडिस्ट्रीश को इसके कारण एक बहुत बड़ी ताकत मिलेगी और उस ताकत को हमने बढ़ाना है हमारा देश तुरिस्ट डेस्ट्रीशन के लिए दुनिया के लिए अजूबा हो सकता है लेकिन किसे में किसी कारण से जितनी तेजी हमने वो करना चाहिए हम नहीं कर पाए है आईए हम सभी देश्वासी ताय करें कि हमें देश के टुरिस्ट को बल देना है क्या हम उस काम के लिए टूरिस्ट जम बढ़ता है कम से कम पुझी निवेश से जादा से जादा रोजगार मिलता है देश की एकोनमी को बल मिलता है और दुनिया भर के लोग आज भारत को नई इसरी से देखने के लिए तयार है हम सोचें कि दुनिया हमारे देश कैसे आए हमारे टूरिजम के ख्षेत्र को कैसे बल मिले और इसके लिए टूरिस्ट डेस्टिनेशन के वेवस्ता हो सामान ने मानवी की आवंदी बढ़ाने की बात हो बहतर सिक्षा नए रोजगार के अवसर प्राप्त हो मद्यमपर के लोगों को बहतर सपनों को साकार करने के लिए उटी उडान के लिए सारे लॉंचिंग परण उनको लिए अवेलेबर होने चाहिए हमारे वईग्यानिकों को बहतर समसाधनों के लिए पूरी सुविदा हो हमारी सेना के पास बहतर सरंजाम हो वो भी देश में बिना बना हुआ हो तो मैं मानता हूँ ऐसे अनेक छेत्र है जो फाइव ट्रिलियन डॉलर इकाना में के लिए भारत को एक नई शक्ति देख सकते हैं मेरे प्यारे भाईयों भेनों आज देश में आर्थिक सिद्धी प्रा होती है जब गवर्मेंट स्टेबल होती है पॉलिसी प्रीडिक्टेबल होती है व्यवस्ता है तो दुनिया का भी घरोसा बनता है देश की जनता ने ये काम करके दिखाया है विश्व भी भारत की पॉलिटिकल स्टैविलिटी को बड़े गर्व और आधर के साथ देख रहा हमने इस अवसर को जाने नहीं देरा चाहिए आज व्यापार करने के लिए विश्व हमारे साथ उत्सुख है वो हमारे साथ जुनना चाहता है आज हमारे लिए गर्व का विश्व है कि महंगाई को कंट्रोल करते हुए हम विकांद दर को बढ़ाने वाले एक महत्यपूर्ण स ठिकाना नहीं होता है लेकिन यह ऐसी सरकार है जिसने महंगाई को कंट्रोल भी किया और विकांद दर को आगे भी बढ़ाया हमारे अर्थे वववस्ता के बंडा मेंटल्स बहुत ही मजबूर है बहुत मजबूत है और यह मजबूती हमें आगे ले जाने के लिए भरोसा द करना चाहते हैं हमारे देश में उत्पादन बढ़े हमारी प्राकृतिक संप्रदा का प्रोसेसिंग बढ़े वैल्यू एडिशन हो वैल्यू एडिट चीजें दुनिया के अंदर एक्पोर्ट हो और दुनिया के अनेक देशों तक हम क्योनत सपना देखें कि दुनिया का होगा जहां कोई इन कोई चीज भारत से जाती नहीं होगी हिंदुस्तान का कोई जीला ऐसा नहीं होगा जहां से कुछन कुछ एक्पोर्ट नहीं होता हो अगर इस दोनों चीज़ों को लेकर कि हम चले तो हम आबद भी बढ़ा सकते हैं हमारी कंपनिया हमारे उद्यमी दुनिया के बाजार में जाने के सप्ड़े देखें दुनिया के बाजार में जाकर के भारत के रुत्वा को वहां आवाद देनी की ताकत दे हमारे निवाशक जादा समाएं हमारे निवेशक जादा निवेश करे हमारे निवेशक जादा रोजगार परदा करे इसको है उन माननेकाओं से भार निकलना पड़ेगा जो देश की वेल्ट को create करता है जो देश के वेल्ट creation में contribute करता है वे सब इसकी सेवा कर रहे हम वेट creator को आशंका की नजरों से दर देखे हम उनके प्रतिहीन भाव से नदेखे आवश्यक्ता है देश में वेल्ट create करने वालों का भी उतना ही मान सम्मान और प्रोसाहन होना चाहिए उनका गवरो बढ़ना चाहिए और wealth create नहीं होगी तो wealth distribute भी नहीं होगी अगर wealth distribute नहीं होगी तो देश के गरीब आदमी की भराई नहीं होगी और इसलिए wealth creation ये भी हमारे जैसे देश के लिए एक महत्वपुन एहमियत रखता है और उसको भी हमने आगे ले जाना है जो लोग wealth create करने में लगे हैं मेरे लिए वे भी हमारे देश की wealth है उनका सम्मान उनका गवरो इसको नई ताकत देगा मेरे प्यारे देश वाज़ो आज हम विकास के साथ शांती और सुरक्षा वो उसका अनिवारी पहलू है शांती और सुरक्षा विकास के अनिवारी पहलू है दुनिया आज असुरक्षा से गिरी हुई है दुनिया के किसी ने किसी भाग में किसी ने किसी रूप में मौत का सायम मंडरा रहा है विश्व शन्ति विश्व सम्रुद्धी के लिए भारत को अपकी भूमिक आदा करनी होगी बैस्विक परिवेश में भारत मुख दर्शक बनके नहीं रह सकता है और भारत आतंग ख्यालाने बालों के खिलाब मजबूती के साथ लड़ रहा है विश्व के किसी भी दोंकोने में आतंग की घटना ये मानवताबाद के खिलाब छेड़ा हुआ युद्ध है और इसलिए मानवताबादी शक्तियां विश्वभर की एक हो आतंग बाद को पना देने वाले आतंग बाद को प्रोच्छान देने वाले आतंग बाद को एक्सपोर्ट करने वाले ऐसी सारी थाकतों को दुनिया के सामने उनके सही स्वरूप में प्रस्थूत करना दुनिया की थाकत को जोड़ करके आतंग बाद को नस्थ करने की प्रयासों में भारत अपनी भुमी काड़ा करे उसके लिए हम जाते हैं कुछ लोगों ने हमारे पडोस के देशों को भी आतंग बाद से तबाह करके रखा हुआ है बंगला देश भी आतंग बाद से जूज रहा है अफगानिस्तान भी आतंग बाद से जूज रहा है श्रीलंका के अंदर चर्च में बैठे हुए निर्दर्श लोगों को मौत के गाट उताव लिया जा कितने बड़ी दर्दनाग बाते हैं और इसलिए हमें आतंग बाद के खिलाफ जब हम लड़ाई लड़ते हैं तब हम इस पूरे भुभा के शांती और सुरच्छा के लिए भी हमारी भुमी का अदा करने के लिए सक्रिय काम कर रहे हैं हमारा पडोसी हमारा एक अच्छा मित्र अफगानिस्तान चार दिन के बाद वो अपने आधादी का जश्न मनाएगा और या आधादी उनका सोवा साल है मैं आज लाल किले से अफगानिस्तान के मेरे मित्रों को जब सोवी आज आज़ी का उत्सव बनाने जा रहे हैं चार दिन के बाद मैं अनेक अनेक शुप कामराई देता हूँ आतंक और हिंसा का माहूल बनाने वालों को उनकों फेलाने वालों को भाय का बाताण पदा करने वालों को नेस्त नाबूत करदा सरकार की नीती सरकार की रन नीती और उसमें हमारी पस्ता साफ है हमें कोई हिचकिचाट नहीं है हमारे साइनिकों ने हमारे सुरक्षा बलों ने सुरक्षा एजन्सियों ने बहुत प्रसंसनी ये काम किया है संक्रट की घड़ी में भी देश को शांती देने के लिए ये इनिफॉर्म में खड़े हुए सब लोगों ने अपनी जीवन की अपनी आज आहुत करके हमारी कल को रोशन करने के लिए जीवन खपाया है मैं उन सबको सलीट करता हूँ मैं उनको नवन करता हूँ लेकिन समय रहते रिफॉर्म की भी बहुत आवशक्ता होती है आपने देखा होगा हमारे देश में साइन्य वेवस्ता, साइन्य सक्ति, साइन्य समसादन उसके रिफॉम पर लंबे अर्षे से चर्चा चल दीए अनेक सरकारों ने इसकी चर्चा की है अनेक कमिशन बैठे हैं अनेक रिपोर्ट आए हैं और सारे रिपोर्ट करीब करीब एकी स्वर को उजागर करते रहे हैं 19 बिस का फरक है ज्यादा फरक नहीं है लेकिन इन बातों को लगातार कहा गया है हमारी तीनों जल, खल, नब उनके बीच कोडिनेशन तो है हम गर्व कर सके ऐसी हमारी सेना की विवस्ताएं है किसी भी हिंदुस्तानी को गर्व हो ऐसा हो वे अपने अपने तरीके से आंधुनिक्ता के लिए भी प्रयास करते हैं लेकिन आज जैसे दुनिया बदल रही है आज युद्द के दाइरे बदल रहे हैं, रूप रंग बदल रहे हैं आज जिस प्रकार से टेकनोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताएं बन रही है तब भारत को भी टुक्रों में सोचने से नहीं चलेगा हमारी पूरी सैन्य सक्ती को एक मुस्त हो करके एक साथ आगे बढ़ने की दिशा में काम करना होगा जल थल नब में से एक आगे रहे, दूसरा दो कदम पीछे रहे, तिसरा तीन कदम पीछे रहे तो नहीं चल सकता तीनों एक साथ एक ही उन्चाई पर आगे बढ़े कोडिशन अच्छा हो, सामान निमानमी के आसाप आख्षाओं का अनूकुर हो विश्व में बदलते हुए युद्ध के और सुरक्षा के माहोल के अनुरूप हो इन बातों को ध्यान के रखते हुए आज मैं लाल के लिए से एक महत्वपून निर्णे की गोश्णा करना चाहता हूँ इस विशे के जो जानकार है वो बहुर लंबे अर्शे से इसकी मांग करते रहे हैं आज हमने निर्णे किया है कि अब हम Chief of Defense Staff CDS इसकी ववस्ता करेंगे और इस पत्के गठन के बाद तीनों सेनाओं के शिर्षत स्थर पर एक प्रभावी इंडेत खुत्व मिलेगा हिंदुस्तान के सामरिक दुनिया की गतिम है ये CDS एक बहुत अहम और रिफॉर्म करने का जो हमारा सपना है उसके लिए बल देने वाला काम है मेरे प्यारे देश वासियो हम लोग भागिवान है कि हम एक ऐसे कालखन में जन्मे हैं हम एक ऐसे कालखन में जी रहे हैं हम एक ऐसे कालखन में हैं जब हम कुछ लोग कुछ करने का सामर्त रखते हैं कभी-कभी मन में हमेशा रहता है कि हम आजहादी का जंग चल रहा था बगत सी सुगदेव राजगुरु जैसे महपुरूश अपने बलिदान के लिए स्परदा कर रहे थे महत्मा गांदी के देतरुतों में आजहादी के दिवाने गर-गर गली-गली जाकर के आजहादी के अपनों को साकार करने के लिए देश को जगा रहे थे हम उस समय नहीं थे हम पैदा नहीं हुए थे लेकिन देश के लिए हमें मरने का मौका नहीं मिला देश के लिए जीने का मौका जरूर मिला और यह सवभाग्य है कि यह काल खंड ऐसा है कि वर्थ हमारे लिए बहुत गांदी इन कोई 150 वी जन्म जैन्ती का ये परवार है ऐसे अवसर हमें अपने कालखंड में मिले ये अपने आपने हमारा सव भाग्या है और दूसरा हमारी आज़ादी के 75 साल देश की आज़ादी के लिए मर मिटने वालों का स्मरन हमें कुछ करने की प्रेणा देता है इस अवसर को हमने खोना नहीं देना चाहिए 130 करोर देश वाज़ों के रिदय में मातमा गांधी के सपनों के अनुरूप देश के आजादी के दिमानों के सपनों के अनुरूप आजादी के 75 साल और गांधी के 150 इस पर्वों को हमारी प्रेणा का महान अउसर बना करके हमें आगे बढ़ना है मैंने इसी लाल के लिए से 2014 में स्वच्छता के लिए बात कही थी 2019 में कुछी सब्तों के बाद मुझे भिसमास है भारत अपने आपको ओपन डेफिकेशन प्री गोशित कर पाएगा राज्यों ने गाओं ने नगरपाली काओं ने सब ने मिडिया ने जनांदोलन खड़ा कर दिया सरकार कही नजर नहीं आई लोगों ने उठा लिया और परणाम सामने है मैं मेरे प्यारे देश वाग से हूँ एक छोटी सी अपेक्षा आज आप से सामने रखना चाहता हूँ इस दो अक्तूबर को हम भारत को सिंगल यूज प्लास्टिक क्या इस से देश को मुक्ति दिला सकते हैं हम निकल पड़े तोलिया बना करके निकल पड़े स्कूल कालेज हम साथ पुझे बापु को याद करते हुए और घर में प्लास्टिक हो सिंगल यूज प्लास्टिक यहां नहीं चोराये पर पड़ा हो गंदीना साथ भी खट्टा करे नगरपाली का एमा नगरपाली का ए गाम पंचायच सब इसको जमा करने की बतर करे और हम प्लास्टिक को विदाई देने की दिशा में दो अक्तूबर को पहला मजबुत कदम उठा सकते हैं क्या आएए मेरे देश वाजियों हम इसको आगे बढ़ाएं और फिर मैं स्टार्ट अप्लालों को टेक्निशन्स को उद्यमियों को आगरण करता हूँ कि हम इन प्लास्टिक के री साइकल के लिए क्या करें जैसे हाइवेज बनाने के लिए प्लास्टिक अब उप्योग हो रहा है ऐसी बहुत सी विदाएं हो सकती है लेकिन जिसके कारण अनेक समस्याइं पैदा हो रही है उसे मुक्ति के लिए हमने ही अभियान छेड़ना करनेट ववस्ताइं भी देनी पड़ेगी मैं तो सभी दुकानदारों से आग्रा करूंगा आप अपने दुकान पर हमेशा बॉड लगाते हैं एक बॉड ये भी लगा दीजिए क्रिपा करके हम से प्लास्टिक की थेली की अप्रिक्षान न करें आप अपने घर दिरे घर से कपड़े का थेला ले करके आईए या तो हम कपड़े का थेला भी बेचेंगे ले जाईए हम एक बासावन बनाएं दिवाली पर हम भाती भाती की लोगों गिप्ट देते हैं क्योंने इस बार और हर बार कपड़े के थेले लोगों को गिफ करें, ताकि कपड़े का थेला लेकर के मार्केट जाएगा, तो आपकी कमपनी की अवर्टाइजमिन भी होगी, आप सिरफ डायरी देते हैं तो शायद कुछ नहीं होता है, कैलंडर देते हैं तो कुछ नहीं होत है, थेला जाएंगे, तो जहां जाएंगा थेले के आपकी अवर्टाइजमिन भी करता रहेगा, हम पुरेद चीजों को और जूट के थेले हो, मेरे किशानों को मदद करेगा, कपड़े के थेले हो, मेरे किशान को मदद करेगा, छोटे-छोटे काम है, गरीब भिद्वा मा जो सिलाई करती होगी, उसको मदद करेगा, यानि हमारा एक छोटा संदिन भी सामान्य मानवी के जीवन में किस प्रकार से बढ़लाव ला सकता है, हम उद दिशा में काम करें, मेरे प्यारे देश्वासियों, फाइव ट्रिलियन डालर एकानमी का सपना हो, स्वाव लंबी भारत की सल्पुशपना हो, मात्मा गांधी के आदर्शों को जीना आज भी प्रस्तु है, मात्मा गांधी के विचार आज भी सुत्य है, और इसलिए मेक इन इंडिया का जो मिशन हमने लिया है, उसको हमने आगे बढ़ाना है, मेरे इन इंडिया प्रोडक्ट, यह हमारी प प्राथिक्ता होगी, और हमने तो लकी कल के लिए, लकी कल के लिए लोकल प्रोडक्ट पर बल देना है, लकी कल के लिए लोकल, सुहानी कल के लिए लोकल, उजवल कल के लिए लोकल, जो गाउं में बनता है, पहले उसकी प्राथिक्ता, वहां नहीं है तो तैसील में, तैसिल से बाहर जाना पड़े तो जीले में, जीले के बाहर जाना पड़े तो राजे में और मैंने मानता हूँ कि उसके बाहर अपमेरी आवश्चताओं बिले कहीं जाना पड़ेगा कितना बड़ा बल मिलेगा, हमारे ग्रामीनर सरचना को कितना बल मिलेगा हमारी परमपरागर चीजों को कितना दल मिलेगा हमें मोबाईल फोन अच्छा लगता है हमें वाटसाप भेजना अच्छा लगता है लेकिन देश की एकोनॉमी में भी इसके कारान हम मदद कर सकते जानकारियों के लिए रहे टेको लोजी का जितना उतरउग है आद दुनिक भारत के निर्मान के लिए भी टेक darum वहोग है और सामान से प्यूश्ु आर्डージ करें हमें रुपे कार्ड सिंगापूर Karl रहा है हमारा रूपे-काड आने वाले दिनों में और देशों में भी चलने वाला है हमारी एक बीजी टल क्लिपर्फ्रॉम बडला मजबूती के साथ उखर रहा है लेकिन हमारे गाउं में छोटी छोटी दुकानों में भी हमारे शहर के छोटे छोटे मौल में भी हम क्यों न डिजिटल पेमेंट की और बल दे आए इमानदारी के लिए ट्रांसपरंसे के लिए और देश की एकॉनमी को तांकत देने के लिए हम ये डिजिटल पेमेंट और मैं तो व पुद्धार मैं चाहता हूँ कि अब को हमने बौर्ड लगा चाना ये डिजिटल पेमेंट को हाँ नकत को ना ये माहोल बनाना चाहिए मैं बैंकिंग छेतर को आगरह करता हूँ मैं वैपार जगत के लोगों को आगरह करता हूँ कि आए हम इन चीजों को बल दे हमारे देश म बल्क वर्टा चला जा रहा है अच्छी बात है साल में एक दो बार परिवार के साथ दुनिया के अलग रेक देशों में टूरिस्ट की रुप में भी जाते हैं बच्चों को एक्सपोजन मिलता है अच्छी बात है लेकिन मैं आज एसे सभी परिवारों से आगरह करता हूँ देश के लिए जब देश आजादी का 75 साल मना रहा है तब देश के लिए इतने महापुरुषों ने बलिजान दिये हैं तब जिंदगी खपा दी है तब क्या आप नहीं चाहते हैं कि आपके संतान भी हमारे देश की बारिकियों को समझे कौन माबाप नहीं चाहेगा कि हमारे आपकी आने वाली पीडी भावत्म गुरुप से इस मिट्टी से जुड़े इसके इतिहास से जुड़े उसके हवाओं से उसके पानी से नई उर्जया प्राप्त करें यह हमने प्रेत पुर्व करना चाहिए हम कितने ही आगे बढ़ें लेकिन जड़ों से कचना हमें कभी भी बचा नहीं सकता है बढ़ा नहीं सकता है और इसलिए जो दुनिया में टुरिश के रुप में भले जाते हो क्या मैं आप से एक चीज बांग सकता हूँ लाल किले पर से देश के नवज़मानों के रोज़गार के लिए बिश्वमे भारत की पहतान बनाने के लिए भारत का सामर्त उजागर करने के लिए मेरे प्यारे देश वासियों आज मैं आप से छोटी से मांग कर रहा हूँ क्या आप तै कर सकते हैं कि 2022 आजादी के 75 साल के पहले हम कम से कम अपने परिवार के साथ भारत के कम से कम 15 टूरिस डेस्टिनेशन पे जाएंगे वहां कथिनाईया होगी तो भी जाएंगे वहां अच्छी होटल नहीं होगी तो भी जाएंगे कभी कभी कथिनाईयां भी जिन्दगी जीने के लिए काम आती है हम बच्चों को अदग डाले यही हमारा देश है और एक बार जाना शुरू करेंगे तो वहां व्यवस्ताएं विक्षित करने वाले भी लोग आने लग जाएंगे क्यों न हमारे देश में सो ऐसे बढ़िया तूरिस्ट डेस्टिजेशन डेवलप न करें क्यों हर राज्य में दो या पांच या साथ तौप क्लास तूरिस्ट डेस्टिजेशन त्याग तारगेट करके ताय करें और हम ताय करें हमारा नौर्टीज इतनी प्रांकृतिक संपदा है लेकिन कितनी उनिवर्सिटी होगी जो अपना टूरिस्ट डेस्टिजेशन नौर्टीज को बनाती है जान्दा कंट्रिबुट करना नहीं पड़ता है आपको साथ दिन दस निकालते हैं लेकिन देश के बीतर ही निकाल दिये आप देखिए आप जहां जाकर करेंगे वहां नई धुनिया सड़ी करकर करेंगे बीज रोपीत करके आजाएंगे और जीवन में आपको भी संकोष म से आ रहे हो आपने तमिल नाडू का वो टेंपल देखा है और हम कहेंगे नहीं मैं नहीं गया तो वो हमें पूछे का रहे कमाल हो मैं तो तुम्हारे देश में तिरूपत तमिल नाडू के मंदी देखने चला गया था और तुम यहां देखने आये हो हम दुनिया में जाएं अ मेरे देश वास्यों के लिए ये धर्ती हमारी मा है भारत माता की जय बोलते ही हमारे भीतर उर्जा का संचार होता है बंदे मात्रम बोलते ही इस धर्ती मा के लिए खब जाने की प्रेणा मिलती है एक दिर्ग काली निक्यास हमारे सामने आता है लेकिन क्या कभी हमने इस धर्त मा के स्वास्त की चिंता की है हम जिस प्रकार से केमिकल का उप्योग कर रहे हैं केमिकल फटिलाइजर का उप्योग कर रहे हैं पेस्टिसेट का उप्योग कर रहे हैं हम हमारी धर्ती मा को तबाह कर रहे हैं इस मा के संतान के रुपे एक किसान के रुपे मुझे मेरी धर्ती मा को तबाह करने का हक नहीं है मेरी धर्ति मा को तूखी करने का हक नहीं है मेरी धर्ति मा को बीमार बना देने का हक नहीं है आये आजादी के 75 साल होने जा रहें कुछ जब आपने हमें राष्टा दिखाया है क्या हम 10 परसंट 20 परसंट 25 परसंट अपने खेत में ये केमिकल फर्टिलाइजर को कम करेंगे हो सके तो मुक्तिकार अभियान कलाएंगे आप देखिये देश की कितनी बड़ी सेवा होगा हमारी धरती मा को बचाने में आपका कितना बड़ा योगदान होगा बंदे मात्रम कहकर के जो फांसी के तक्त पर चड़ गया था उसके सपनों को पूरा करने के लिए ये धरती मा को बचाने का आपका काम उसके भी आशिरव प्राप्त करेगा जो कभी फांसी के तक पर चड़कर के बंदे मात्रम कहा करता था और इसलिए मैं आप शहाग रह करता हूं और मैं मुझे विश्वास है कि मेरे देश्वास ही करके रहेंगे मेरे किसान मेरी इस मांग को पुरा करेंगे यह मुझे पुरा विश्वास है मेरे प्यारे भायो भेनों, हमारे देश के प्रोफेशनल्स, उनकी आज पूरी दुनिया में गुंज है, उनके सामर्थकी चरका है लोग उनका लोहा मानता है स्पेस हो, टेकनलोजी हो हमने नए मुकाम प्राप्त किये हैं हमारे लिए खुशी बात है कि हमारा चंद्रयान तेजी से चांद के उस छोर की आगे बढ़ रहा है जहां अब तक कोई नहीं गया हमारे वज्यानिकों की सिद्धी है उसी प्रकारते खेल के मैदानों में हम बहुत कम नज़राते थे आज दुनिया के खेल के मैदानों में मेरे देश के 18-20 साल, 22 साल के बेटे-बेटियां हिंदुस्तान का तिरंग जंड़ फैरा रही है कितना ज़र्ब होता है देश के खिलाड़ी देश का नाम रोशन कर रहे है मेरे देश देशवासियों हमने हमारे देश को आगे बढ़ाना है हमें हमारे देश में बढ़लाव लाना है हमने हमारे देश में नई उचाईयों को पार करना है और मिल जूल करके करना है, शरकार और जनता ने मिल करके करना है, 130 करोड देश वासुने करना है, देश का प्रधान मंत्री भी आपी की तरह इस देश का एक बालक है, इस देश का एक नागरिक है, हम सब ने मिल करके करना चाहे, आने वाले दिनों में, गाउं में, देड़ ला एक मेडिकल कॉलेज हमारे नवजवानों को डॉक्तर बनने के सपने पूरा कराना है तो करोड से अधिक गरीबों के घर बनाने हैं हमने 15 करोड ग्रामिन घरों में पीने का पानी पहुचाना है सबालाद किलोमिटर गाउं की सडके बनानी है हर गाउं को ब्राडबेंट करेक्टिविटी अप्टिकल फार्वर मेटवर्स से जोडना है पचास हजार से जादा नए स्टार्ट अप का जान बिछाना है अनेक सपनों को ले करके आगे बढ़ना है और इसलिए भाईयो भेनो हमें देश वासियों ने मिल करके सपनों को ले करके देश को आगे बढ़ने के लिए चलना है और आजादी के 55 साल इसके लिए बहुत बड़ी प्रेना है मैं जानता हूँ लार किले की प्राचीर पर समय की भी सीमा है एक सो तीस करोर देश वासि उनके सपने भी है एक सो तीस करोर देश वासियों की अपनी चुनोतियां भी है हर सपने को हर चुनोति का अपना महत्वी है कोई अधिक महत्वपूर है कोई कम महत्वपूर है ऐसा नहीं है लेकिन बारिस की मौसम है लंबा बोलते बोलते की पूरा होने की संभावना नहीं है और इसलिए हर इश्यू का अपना महत्वपूर होने के बाउजिर है जितनी चीजे आज कह पाया कह पाया हूँ जो नहीं कह पाया हूँ वो भी महत्वपून है उन बातों को ले करके हम आगे बढ़ें देश को हमें आगे बढ़ाना है आज हजी के 75 साल गांधी के 150 और भारत के सम्विधान के 70 साल हो रहे है बाबा साब आमबेड करके सपने और यह वर्ष महत्व है गुरु नानक देव जी का 550 और पकास पर्व भी है आईए बाबा साब आमबेड कर गुरु नानक देव जी की सिछा को ले करते हम आगे बढ़ें और एक उत्तम समाज का निर्वान उत्तम देश का निर्वान विश्व के आशा अपेक्षाओं का नूर भारत का निर्मान हमें करना है मेरे पैरे भाईवेनों हम जानते हैं कि हमारे लक्ष हिमालय जितने ही उचे हैं हमारे सपने अंगिनत असंग के तारों से भी ज्यादा है लेकिन हम ये भी जानते हैं कि हमारे होसले की उड़ान उसके आगे आसमान भी कुछ नहीं है ये संकल्प है हमारा सामर्थ हिंद मागर महा सागर जितना अथा है हमारी कोशिश हैं गंगा की धारा जितनी पवित्र है निरंतर है और सबसे बड़ी बात हमारे मुल्यों के पीशे हजारों साल की पुरानी संक्रदी रुष्यों की मुल्यों की तपस्या बेस्वास्यों का त्याग कठोर परिशम ये हमारी प्रेणा है आईए हम इनी विचारों के साथ इनी आदर्सों के साथ इनी संकल्पों के साथ सिद्धी प्राप्त करने के लक्ष को ले करके हम चल पड़े नया भारत निर्मान करने के लिए अपनी जिम्मेवारियों को निभाते हुए नया आत्मे विश्वात नया संकल्प नया भारत की बनाने की जड़ी बुट्टी है आईए हम मिलकर के देश को आगे बढ़ाएं इसी एक अपेक्षा के सार मैं फिर एक बार देश के लिए जीने वाले देश के लिए जूजने वाले देश के लिए मरने वाले देश के लिए कर गुजरने वाले हर किसी को नमन करते हुए मेरे साथ बोलिए जए हिंद भारत माता की भारत माता की बंदे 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 बहुत बहुत धनिवाद